Hey hey hey, what's up everyone and welcome to Priyu Education. तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है टू बीइंग लेट। ऑलरेडी हम पार्ट वन डिस्कस कर चुके हैं। वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप जाकर चेकआउट कर सकते हो। So guys, without wasting too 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 much time, let's get started. तो दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा टू बीइंग लेट। हमें हमेशा late nhi hona interview के टाइम पर। अगर आप फिजिकल interview देने जा रहे हो तो इंश्योर करो कि थर्टी मिनट्स पहले आपको पहुंचना है, ओके। अगर आप ऑनलाइन interview दे रहे हो तो आपको टेन मिनट्स पहले रेडी हो जाना है interview के लिए। आपके पहले पहुंच जाने पर दो फ़ायदे होंगे। फ़ायदा ये होगा कि interview को पता चलेगा कि आप बहुत ही ज़्यादा पंचुअल हो, आप पर अच्छा इम्पेक्ट पड़ेगा। दूसरे फ़ायदे की बात करूँ तो दूसरा फ़ायदा आपका होगा, आप interview के टाइम में नर्वसनेस फील नहीं करोगे। Interview से पहले और interview के टाइम पर हमारे अंदर बहुत ही ज़्यादा नर्वसनेस होती है,
इसलिए हमें interview के टाइम पर कभी भी late nhi hona chahiye। So guys, I hope you understand well. Keep learning, keep exploring. Till then bye bye and take care.